एक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि सेवनटीन दिसंबर को सुसई आश्रम में, मतलब यहाँ पे सुसई आश्रम मांडर कॉलेज गेट भी बोलते हैं, वहाँ पे एक कंपटीशन होने वाला है। तो सारी डिटेल आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी कि किन लोगों ने यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया हुआ है और किस तरह से आप इसको फिलअप करोगे वो मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ, क्योंकि कई सारे बच्चे थे ना, वो उनको समझ नहीं आ रहा था कि कैसे फिलअप करेंगे कैसे नहीं फिलअप करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे डिटेल्स बताने वाली हूँ। इवन लिंक भी प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और कॉम्पिटिशन में भाग ले सकते हैं। तो पंद्रह तारीख लास्ट डेट है, पंद्रह तारीख तक आप अपना नाम दे सकते हैं। किस किस चीज़ का कॉम्पिटिशन है ये आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगी। तो यही है आज की वीडियो में, मतलब मेन इंपॉर्टेंट बोल सकती हूँ कि ये जो कंपटीशन होने वाला है ये फ्री है, इसके लिए कोई भी मतलब चार्ज नहीं लगेगा, पैसे नहीं लगेगा। बट आपको कैसे करना है उसकी पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में बता करके रखी है, तो आप देखिए वीडियो को और कंप्लीट कीजिए। ए टू जेड आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा।
तो इसके लिए जो लिंक प्रोवाइड किया है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो वहाँ से देख करके आप कर लीजिएगा। तो कुछ इस तरह से दिखेगा आपको जब आप इसका पेज जो है वो फिलअप करने जाओगे, जब आप रजिस्ट्रेशन करने जाओगे इस कंपटीशन पे, जिसका नाम है Sankalp Pratibha 2023 और फर्स्ट टाइम ये मांडर में हो रहा है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का पेज देखने के लिए मिलेगा। मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आए। सेवनटीन दिसंबर को हो रहा है, वेन्यू है सोसाई ग्राउंड मांडर रांची झारखंड, ठीक है। तो कई सारे इवेंट होने वाले हैं, सारी चीज़ें यहाँ दी हुई हैं कि कौन भाग ले सकता है और कौन नहीं, एलिजिबिलिटी क्या है वो देख सकते हैं। The competition is open to participants of all ages, सारे उम्र के लोग भाग ले सकते हैं। केवल जो dance competition है उसमें जो है एज लिमिटेशन है, बाकी सारे लोग भाग ले सकते हैं। यहाँ पे कोई भी एज लिमिटेशन नहीं है, केवल dance competition को छोड़ करके। और यहाँ पे आप ग्रुप में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं एंड इंडिविजुअल, जो अकेले करना है तो अकेले भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन जो है पंद्रह दिसंबर तक हो जानी चाहिए, उसके बाद रजिस्ट्रेशन जो है बंद कर दिया जाएगा। गाइडलाइंस वगैरह है यहाँ पे देख सकते हैं कि मिनिमम जो है चार मेंबर होने चाहिए ग्रुप में अगर आप डांस कर रहे हो, और मैक्सिमम पंद्रह मेंबर होने चाहिए जब आप ग्रुप डांस कर रहे हो। तो इसमें दोनों हो सकते हैं, बॉयज़ का ग्रुप हो सकता है या फिर गर्ल्स का ग्रुप हो सकता है, या फिर दोनों मिक्स हो सकता है, बॉयज़ गर्ल्स दोनों मिक्स करके भी कर सकते हैं। और गाने वगैरह चुनने का क्या है कि इसमें सारे प्रकार के आप डांस फॉर्म जो है यूज़ कर सकते हैं, और गाना जो है थोड़ा वल्गर नहीं होना चाहिए, ड्रेस वल्गर नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हैं। सॉन्ग अगर आप चुनते हो तो पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और ढाई मिनट से कम नहीं होना चाहिए, तो बीच में गाना होगा, ढाई मिनट से कम नहीं और पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
कई सारे इन्फॉर्मेशन है जो इम्पोर्टेंट लग रहा है मुझे, वो मैं बता दे रही हूँ यहाँ पे। और जो जजेस का जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा। पेंटिंग कंपटीशन के लिए कोई भी एज नहीं है, रंगोली कंपटीशन के लिए कोई भी एज नहीं है। और यहाँ पे फैशन शो भी होने वाले हैं, उसके लिए भी कोई एज लिमिटेशन नहीं दी गई है। अवार्ड प्राइज़ वगैरह सब सेम डे ही मिलने वाला है, तो इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को प्राइज़ मिलेगा। और जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना, तो उनके लिए रनर अप जो होता है ना, मतलब फर्स्ट नहीं आया तो उसके बाद वाले जो होते हैं, थर्ड के बाद वाले, उनको भी मिलेगा। तो first runner up, second runner up और थर्ड रनर अप को भी मिलेगा प्राइज़। अब आगे नीचे देखते हैं, सेफ्टी गाइडलाइंस वगैरह सारा दिया गया है। डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं आप अगर आप रूल्स रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है मेन कि आप किस तरह से फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स का नाम है, तो आप अपना नाम यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे फिलअप करना रहेगा तो मैं यहाँ लिख देती हूँ इस तरह से मेरा नाम, ठीक। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कि please write down the name of the group leader if applicable, तो ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। देखिए जहाँ कहीं भी स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है ना, ये देखिए ये रेड कलर का जो स्टार मार्क दिख रहा है, अगर ये नहीं लगा हुआ है तो उसको भरना ज़रूरी नहीं। यहाँ पे बोल रहा है कि अगर कोई लीडर है तो लीडर का नाम बताइए, अगर नहीं है तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें स्टार मार्क नहीं है तो इसे भर भी सकते हैं और नहीं भी भर सकते हैं। एंड यहाँ पे नेम ऑफ द स्कूल, तो स्कूल का नाम लिखना है। अगर आप कोई स्कूल में नहीं पढ़ते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जैसे कि मैंने बताया यहाँ पे कोई एज लिमिटेशन है नहीं, तो मम्मी पापा अंकल आंटी सबको ही भर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अगर स्कूल का नाम नहीं लिख रहे हो तो आप कोई भी इंस्टीट्यूट का नाम लिख दो, या फिर आप अपना एड्रेस लिख दो, कुछ भी आप लिखोगे यहाँ पे काम चल जाएगा। आप एड्रेस भी लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा। जैसे मैं तो किसी स्कूल में पढ़ती नहीं, तो मैं अगर यहाँ पे मांडर भी लिख देती हूँ ना तो भी देखना काम चल जाएगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप स्कूल का नाम लिखो, अगर स्कूल में पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, लिख दीजिए, नहीं पढ़ते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। अब क्लास में आप कुछ भी लिख सकते हो, आप एम ए कर रहे हो, बी ए कर रहे हो, वन में हो, टू, टू में हो, टेन में हो, कुछ में भी हो कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ बी ए, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, आप अपने क्लास को सही से लिखना। एंड then यहाँ पे फुल एड्रेस लिख देना है, और जो भी स्टार मार्क है ना वो उसको आपको भरना ही पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे इस तरह से भर देती हूँ, ठीक है। अब उसके बाद में date of birth fill up करना है, तो डेट ऑफ बर्थ आप लिख सकते हो, डेट वगैरह यहाँ से चुन सकते हो, जो भी आपका डेट है। तो सबसे पहले आपको ईयर चुनना है, तो यहाँ पे जो 2023 का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करोगे आप, यहाँ से स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करके आप उसमें से ईयर चुनोगे। तो सबसे पहले आपको साल ही चुनना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे चुन लेती हूँ 2010, ठीक है। मैं एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, एग्जैक्ट आपको भरना है। अब यहाँ पे आपको दिसंबर 2010 दिख रहा है, अब आपको चाहिए कौन सा महीना, तो एरो में क्लिक करके आप आगे और पीछे कर सकते हैं।
तो मैं अगस्त चुन लेती हूँ एंड यहाँ से मैं चुन लेती हूँ फाइव, ठीक है। तो सबसे पहले ईयर चुनेंगे, उसके बाद मंथ चुनेंगे, उसके बाद डेट चुनेंगे, ठीक है। उसके बाद सेट पे क्लिक कर देंगे तो इस तरह से डेट सेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जेंडर क्लिक करना है, तो मेल है फीमेल अदर जो भी है आप उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में फादर्स नेम लिख दीजिएगा, जो भी आपका फादर्स नेम है। तो मैं यहाँ पे कुछ भी इस तरह से लिख दे रही हूँ एंड then mother's name लिख दीजिएगा। तो यहाँ पे भी मैं इस तरह से एग्जाम्पल के लिए लिख रही हूँ। एंड then contact number आपको दे देना है, तो आप टेन डिजिट का कॉन्टैक्ट नंबर दीजिएगा ताकि लोग आपसे कॉन्टैक्ट कर सके, ठीक है। मैंने रैंडम सा कोई नंबर लिख दिया है। अब यहाँ पे कैटेगरी चूज़ करनी ये इंपॉर्टेंट है। आपको यहाँ पे सोलो डांस करना है या ग्रुप डांस करना है, पेंटिंग कंपटीशन में भाग लेना है, रंगोली कंपटीशन में भाग लेना है या फिर फैशन शो में भाग लेना है। तो कुल पाँच यहाँ पे कंपटीशन हो रहे हैं जिसमें से आप भाग ले सकते हैं किसी पे, ठीक है। देखिए मुझे सोलो डांस करना है तो मैं सोलो में क्लिक करूँगी, अगर ग्रुप डांस करना है तो ग्रुप में क्लिक करूँगी, पेंटिंग करना है पेंटिंग में, तो एक ही में आप मतलब भाग ले सकते हैं। अगर आपके पास दूसरी ईमेल आईडी है तो उससे आप करके दूसरे में भी भाग ले सकते हैं। तो फ़िलहाल मेरे को एक ग्रुप डांस करना है तो ग्रुप में कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे पे अगर आप डांस कर रहे हो तो ये भरना पड़ेगा, ठीक है। अगर डांस नहीं कर रहे हो तो फिर आ, कोई बात नहीं, आप दूसरे जो कर रहे हो वो भी कर सकते हो। जैसे कि total number of members participating in the group competition rangoli and dance, also kindly mention their names and ages. तो बोल रहा है कि डांस के लिए और रंगोली के लिए, ठीक है, आप कितने मेंबर्स हो। अगर मान लीजिए आप पेंटिंग चुनते हो ना, मान लीजिए अगर आपने पेंटिंग चुना तो उसके लिए भी आपको भरना पड़ेगा, मतलब सारे के लिए आपको ये नंबर भरना पड़ेगा और उसमें लिखना पड़ेगा कि कितना नंबर है, कौन-कौन भाग ले रहा है, नाम लिखना है और उसका एज कितना है वो भी लिखना है, ठीक है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे पेंटिंग कंपटीशन में हूँ तो अगर चार जन भाग ले रहे हैं तो फोर पर्सन लिख दूँगी, ठीक है। उसके बाद में नंबर वन करके एक जन का नाम लिख दूँगी कुछ भी, जैसे अमन लिख दिया और फिर एज उसका मैंने लिख दिया ट्वेल्व ईयर्स, ठीक है। इसी तरह से कर करके मेरे को जितने लोग हैं चार लोग, उनका पूरा मेरे को डिटेल लिखना है, ठीक। उसके बाद ड्यूरेशन ऑफ डांस परफॉर्मेंस, अब यहाँ पे देखो ये स्टार मार्क नहीं है तो यहाँ पे आपको भरने की ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर वाले में स्टार मार्क था तो ये आपको भरना ज़रूरी है। अब यहाँ पे टाइम के लिए स्टार मार्क नहीं है तो ये आप छोड़ सकते हैं, अदरवाइज़ आप भर भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे देखिए टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सारी चीज़ें को यहाँ पे टिक कर देना है। सारी चीज़ें क्या, दो ही चीज़ है यहाँ पे, तो उसको ऐसे टिक कर देंगे एंड then lastly आप सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद में आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक। इसी तरह से आपको फिलअप करना है एंड जैसे आप फिलअप कर लोगे आप एक स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा एंड then simply seventeen तारीख को पहुंच जाना है सोशल आश्रम ग्राउंड एंड then screenshot आप दिखा सकते हो या फिर डायरेक्टली वहाँ पे पता चल जाएगा। अगर आप स्क्रीनशॉट दिखाओगे तो वहाँ पे वॉलंटियर्स रहेंगे, वो बता देंगे कि आपको प्लेस कहाँ पे दिया गया है, क्या करना होगा। तो बस इसी तरह से आपको फिलअप कर लेना है और हाँ याद रखिएगा स्क्रीनशॉट आपको ज़रूर से ले लेना है।
यहीं तक थी वीडियो, अगर अच्छी लगी है लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और भी किसी चीज़ की नॉलेज चाहिए तो फिर कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।